नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले mukhyamantri Kanya utthan yojana की राशि को लेकर के और इसका आवेदन का प्रक्रिया कब से शुरू हो सकता है। जैसा कि मैंने आप सभी को पूर्व में रिपोर्ट दिया था कि जैसे ही इंटरमीडिएट और मैट्रिक का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद इस योजना का लाभ के लिए जो है पोर्टल को ओपन कर दिया जाएगा। हालांकि अभी तक के जो medhasoft वेबसाइट को जो है ओपन नहीं किया गया है, इसके पीछे कई ऐसे कारण जो है सामने आ रहे हैं। अभी सबसे पहले तो आपको बता देना चाहते हैं कि लोकसभा का जो चुनाव का घोषणा किया जा चुका है, इस बीच जो है हर एक स्टेट गवर्नमेंट जो है किसी भी प्रकार की योजनाओं का लाभ जो है अभी मुहैया नहीं करवा सकती है और कहीं ना कहीं जो है आपको ट्रेजरी में जो है फंड नहीं होने की वजह से जो है इस योजना के लिए जो पोर्टल को ओपन नहीं किया जा रहा है। देखिए, अभी जो इंटरमीडिएट में जिनका भी रिजल्ट आया है और मैट्रिक में जिनका भी रिजल्ट आया है उन सभी को जो है एक तो स्कॉलरशिप की राशि दी जाएगी, साथ ही एक लैपटॉप भी प्रोवाइड कराया जा रहा है जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक पे आए हैं और इवन दो टॉप टेन में जो आए हैं उनको लैपटॉप भी दिया जाएगा। ये जो है रिपोर्ट दिया गया है बीएसईबी की तरफ से, यानी कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया गया है। इसके बाद रही बात कि जो भी छात्राएं स्नातक उत्तीर्ण की हैं उन सभी को जो है पचास हज़ार की राशि दी जाएगी। इसके लिए जो है बीते दो साल पहले ही जो है घोषणा की गई थी कि पचास हज़ार की राशि मिलेगी अब जितनी भी छात्राएं स्नातक उत्तीर्ण करेंगी। अब इस बीच जो है स्टेट इलेक्शन भी जो है अभी आने वाला है, तो मे भी हो सकता है इसको लेकर के भी जो इस योजना का लाभ मिलने में समय लग सकता है। अभी तक के पोर्टल ओपन होने की किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारियाँ नहीं दी गई है, सिर्फ घोषणाएं की गई है, लेकिन पोर्टल कब ओपन होगा और कब नाम ऐड होगा इसको लेकर के कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया है। हालांकि मैं आपको शुरू से यही बताते हुए आया, आया हूं कि अपने कॉलेज को आप एक बार देख लीजिए वेबसाइट के ऊपर कि आपके कॉलेज का नाम है कि नहीं है लिस्ट में। देखिए, ट्वेल्थ और टेंथ से जो भी पास आउट अभी स्टूडेंट हुए होंगे उन सभी को इस योजना का लाभ तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो स्नातक में छात्राएं उत्तीर्ण हुई हैं जिनको पचास हज़ार की राशि मिलने वाली है उन सभी का जो है जो कॉलेज होगा जिसमें एडमिशन हुआ होगा वो कॉलेज एक तो एफिलिएटेड होना चाहिए, किसी दूसरे कॉलेज से वो अटैच नहीं होना चाहिए, साथ ही आपने जिस कोर्स में एडमिशन लिया होगा उस कोर्स का मान्यता होना चाहिए, तभी जो है आपको इस योजना का लाभ मिल जाएगा। दूसरी चीज़, आपका जो है आवासीय प्रमाण पत्र करंट का बना होना चाहिए, पासबुक होना चाहिए BANK का, और BANK अकाउंट जो है वो यूआईडीएआई के वेबसाइट के ऊपर सीडेड होना चाहिए। BANK सीडिंग स्टेटस आपको देख लेना रहेगा, ये मैंने आपको कई बार बताया भी है। साथ ही छात्रा जो है बिहार राज्य की ही निवासी होनी चाहिए। ये सारा जो है क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी का कि आपको इस योजना का लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा। अभी आप लोगों ने पूछा कि अभी तक आप इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं दिए, क्योंकि रिजल्ट तो आ चुका है। अभी ऊपर से यही पता चल पाया है कि जो इलेक्शंस है, अभी जो सेंट्रल इलेक्शंस आने वाले हैं, कंडक्ट होने वाले हैं, इसको लेकर के आचार संहिता जो है लागू लागू किया जा चुका है। तो इसको देखते हुए हो सकता है स्टेट गवर्नमेंट के जो भी फंडिंग्स है वो फ़िलहाल नहीं किए जाएँ, तो अभी योजना का एप्लीकेशन प्रोसेस भी नहीं होगा, पूरा फोकस जो है चुनाव पे ही होगा। तो इसको लेकर के अभी एजुकेशन डिपार्टमेंट भी किसी भी प्रकार की रिपोर्ट नहीं निकाली है। पॉलिटिक्स का एजुकेशन से हालांकि किसी भी प्रकार का कोई लेना देना नहीं होता है, लेकिन गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग ही कोई भी स्टेट गवर्नमेंट को किसी भी प्रकार का एक्शंस जो है ले सकती है। तो यही सारे जो है रिपोर्ट्स अभी तक के सामने निकल कर के आए हैं। कई छात्राओं ने पूछा कि दोबारा से हमें जो बता दीजिए बैंक सीडिंग स्टेटस कैसे चेक करना है। तो देखिए आपको गूगल के ऊपर आकर के ClickToday सर्च करना है। ClickToday सर्च करना है, जो पहला वेबसाइट आएगा उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना डीबीटी लिंक के स्टेटस चेक करना है कि आप जो खाता दी हैं या फिर देने जा रही हैं उसमें आपको आपका BANK Account सीडेड है कि नहीं यू आई डी ए की वेबसाइट से। तो डी बी टी लिखिएगा यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके। जैसे ही डी बी टी लिखिएगा आपको नीचे स्क्रॉल करके आना रहेगा, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र चेक, इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको आगे बढ़ना रहेगा। जैसे ही आप आगे बढ़िएगा तो आपको जो नीचे में लिंक दिखाई देगा। देखिए जब डीबीटी स्टेटस अगर आप चेक करिएगा तो उस टाइम पे यहाँ पे ऐसा पॉपअप होता हुआ मैसेज आएगा, check Aadhaar bank seeding status, congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. आपका जो आधार नंबर रहेगा उसका लास्ट चार डिजिट दिखाया जाएगा, उसके बाद बैंक स्टेटस दिखाया जाएगा, बैंक सीडिंग डेट दिखाया जाएगा और आपका कौन सा BANK Account Link है ये बताया जाएगा। यहाँ पे इंडियन पोस्ट पेमेंट BANK जो है लिंक है ये आपको दिख रहा होगा इसी प्रकार से। और आवेदन करने के बाद जो है कुछ इस प्रकार से स्टेटस के नीचे जो दिखाई देगा, सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार आपके BANK खाते से जो सीडेड नहीं है, डीबीटी के लिए नहीं है, वो BANK से जो तुरंत संपर्क करें, क्योंकि आधार सीडिंग और खाता से आधार लिंक होना अलग-अलग बात है। और जिनका भी BANK Account आधार के साथ जो है सीडेड नहीं है उनका भुगतान नहीं किया जाएगा, तो आपको आधार से सीडेड करवा लेना होगा। देखिए यहाँ पे अब जो नीचे आइएगा तो आपको यू आई डी ए आई का जो है वेबसाइट का लिंक मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे ही क्लिक करके आइएगा तो आपको जो नीचे थोड़ा स्क्रॉल करके आना रहेगा। यहाँ पे आपको जो है बैंक सीडिंग स्टेटस देखने का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करिएगा। क्लिक करने का जो आपका आधार नंबर एंटर करना रहेगा, कैप्चा कोड फिल करना रहेगा और आधार से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उसके ऊपर ओ टी पी जाएगा। ओ टी पी एंटर करते हुए आप जो है देख लीजिएगा कुछ इस प्रकार का मैसेज जो पॉपअप होकर के आएगा, जो कि मैंने आपको बताया, इसी प्रकार का आपका मैसेज रहेगा। तो ये सारे जो है आपको एक बार जो है लिंक से ट्राई कर लेना है। दूसरी चीज़ कि अब आपका कॉलेज वगैरह लिस्टेड है कि नहीं, ये कहाँ से देख सकती हैं, तो आपको सिंपल लिखना होगा medhasoft। medhasoft लिख करके आप सर्च कर दीजिएगा। जैसे ही सर्च करिएगा नीचे स्क्रॉल करते हुए आइएगा, आपको जो है उनतीस मार्च वाला जो है एक पोस्ट खोल लेना रहेगा। यहाँ पे उनतीस मार्च 2023 का एक पोस्ट है, इसे आप जैसे ही ओपन करिएगा यहाँ पे आपको सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे। यहाँ पे नेम चेक लिस्ट, तो नेम चेक लिस्ट में तो अभी जिनका नाम नहीं जुड़ा है तो वो अभी प्रतीक्षा ही करेंगे, किसी भी प्रकार का कोई अपडेट नहीं है। रजिस्ट्रेशन क्लोज है, आपको चेक स्टेटस, जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया वो स्टेटस चेक करेगा। जिनका रिजेक्ट हो गया है, जब दोबारा आवेदन करने का मौका मिलेगा तो आप लोग जो आवेदन कर पाइएगा। तो यहाँ पे आप स्टेटस अपना देख सकते हैं। अब यूनिवर्सिटी पे जैसे क्लिक करिएगा तो list of college, list of course, आपने जिस कोर्स में एडमिशन ले रखा है और जिस कॉलेज में एडमिशन ले रखा है, क्या उस कॉलेज में आपके कोर्स का मान्यता है या नहीं है, इसे आप जो है चेक कर सकते हैं। इस प्रकार से आप जो है अपने अपने कॉलेज का लिस्ट जो है चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए उन्नीस से बाईस का हम जो सर्च कर रहे हैं, यहाँ पे फ़िलहाल नहीं दिखाई देगा, लेकिन हम 18 से 21 का फिर सर्च करेंगे। आपसे जो पीछे वाला सेशन था उन सभी के छात्र, मतलब उन कोर्स की छात्राओं को जो योजना का लाभ मिला है उन सभी छात्राओं को यहाँ पे स्टेटस दिखना शुरू होगा। एक सेकेंड हम दूसरे कॉलेज का देख लेते हैं, क्योंकि हो सकता है कुछ कॉलेज जो है बाद में नए जोड़े गए हैं, तो इसके चक्कर में आपको शायद से यहाँ पे अपडेट ना मिले। तो दूसरे कॉलेज का हमने चेक किया, जैसे कि एल एन टी कॉलेज मुजफ्फरपुर का हमने चेक किया, यहाँ पे देखिए साइंस और कॉमर्स और आर्ट्स को मान्यता मिल रखा है, तो इनका यहाँ पे लिस्ट में नाम दिख रहा है। इसी प्रकार से आप सभी अपने अपने कॉलेज का जो लिस्ट वगैरह चेक कर लीजिए। आगे जो जो भी अपडेट होगा, जैसा भी अपडेट होगा आपको जो हम वीडियो बना करके बताएंगे, इसलिए हमारे साथ बने रहिए, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको इस योजना का लाभ मिलेगा। अभी फ़िलहाल बीच में सेंट्रल इलेक्शन और स्टेट इलेक्शन आ रहे हैं, जिसकी वजह से इस योजना पे इफेक्ट जो है पड़ रहा है। पेमेंटिंग भी कहीं ना कहीं रुका रहेगा अगर स्टेटस में रेडी फॉर पेमेंट दिख रहा है। यूनिवर्सिटी का जो अप्रूवल जो दिख रहा है कि वेटिंग फॉर यूनिवर्सिटी अप्रूवल है, तो वो आपका इस महीने के अंत तक जो है कर दिया जाएगा, क्योंकि पिछला फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ है, नए फाइनेंशियल ईयर में नए नए डिसीजंस लिए जाएंगे। तो हो सकता है कि पोर्टल के ओपन होने के लिए भी कुछ ना कुछ न्यूज़ेस जो है आ सकते हैं, तो मे बी इस मंथ के एंड तक कोई ना कोई अपडेट आ जाए। जो भी अपडेट होगा ClickToday यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर आपको दे दिया जाएगा, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रख लीजिए। फिर मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में, और अगर आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिएगा, जिससे कि हम आपको रिप्लाई दे पाएँ और उसके अकॉर्डिंग आगे आने वाले वीडियोज़ में हम डिस्कशन कर पाएँ। तो आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन जो है आपको प्रोवाइड कराना था। इलेक्शंस को लेकर के थोड़ा डिले हो रहा है, नहीं तो बहुत जल्दी ही पोर्टल को पहले ओपन कर दिया जाता था, रिजल्ट आते ही पोर्टल ओपन हो जाता था। इस बार जो है ये सारे कुछ कारण है जो कि मैंने आपको बता दिए। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।